Moving coil galvanometer. तो देखो moving coil galvanometer कैसे काम करता है। यहाँ पर हमारे पास कुछ कॉइल होती है और एक परमानेंट मैग्नेट इस तरीके से लगी होती है, और इसमें जब भी करंट पास होता है तो ये हमारे पास एक कॉइल है, तो कॉइल क्या बन जाती है, एक मैग्नेटिक डाइपोल। वो मैग्नेटिक डाइपोल एक मैग्नेटिक फील्ड में है, और मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर इस तरीके से बनाया जाता है कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड और हमारा जो मोमेंट है वो मैग्नेटिक डाइपोल दोनों हमेशा 90 डिग्री के एंगल पे होते हैं। इस तरीके से अज्यूम करके हमें कैलकुलेशंस करनी होंगी। तो जैसे ही मान लो हमारा मैग्नेटिक डाइपोल बना, यहाँ पर उसके ऊपर मान लो कुछ टॉर्क लगा, तो ये सुई इस तरीके से घूमती है, है ना, ये इस तरीके से उस पर टॉर्क लगता है, वो मूव करने की कोशिश करता है, लेकिन टॉर्क लगेगा तो वो एस एच एम करना शुरू हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर कुछ और मैकेनिज्म होता है जो डैम्पिंग भी करता है उसकी, ताकि वो सुई ऐसे ऐसे ना हिलती रहे, और साथ में यहाँ पर जाता है और यहाँ पर आकर के वो रुक जाएगा। क्यों रुक जाएगा? क्योंकि उसके ऊपर कोई रीस्टोरिंग फोर्स ऐसे लग रहा होगा पीछे की तरफ से, जो स्प्रिंग कॉइल एक यहाँ पे देखो ये स्प्रिंग लगी हुई है ना, वो भी कुछ उसके ऊपर टॉर्क लगाती है। तो मैग्नेटिक टॉर्क इस तरफ हो जाएगा, स्प्रिंग का टॉर्क ऑपोजिट साइड हो जाएगा, तो हमारे पास वो आकर के एक जगह बैलेंस होकर के रुक जाएगी। इस तरीके से ये काम करता है। इसमें कैलकुलेशन किस तरीके की करनी होती है, दो फॉर्मूले हमें ध्यान रखने होते हैं, सेंसिटिविटी पे रिलेटेड है। सबसे पहले हम टॉर्क की बात कर लेते हैं। हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड में जो टॉर्क की वैल्यू होती है वो हो जाती है एम बी साइन थीटा। यहाँ पर हमें साइन थीटा की वैल्यू हमेशा वन ले लेनी होती है, क्योंकि इसको इस तरीके से ज्योमेट्री बनाई जाती है। ऑलराइट, दूसरी चीज़ क्या हो जाएगी, देखो मैग्नेटिक डाइपोल जो होता है हमारा वो हो जाता है एन आई ए, ठीक है, और बी जो होगा वो इस परमानेंट मैग्नेट के कारण कुछ वैल्यू होगी, उसकी जो भी वैल्यू होती है वो यहाँ पर हमारे पास फिक्स होती है, ठीक है। टॉर्क, ये जो टॉर्क आया है ये कौन सा टॉर्क है, जो हमारे पास मैग्नेटिक फोर्सेस के कारण यहाँ पर लग रहा है, लेकिन उसको काउंटर कौन करेगा, यहाँ पर हमने एक स्प्रिंग लगा रखी है। स्प्रिंग के लिए हम क्या जानते हैं कि जो टॉर्क होता है वो के थीटा के बराबर होता है, तो यही टॉर्क इक्वल हो जाएगा के थीटा के बराबर। तो ये हमारे पास बेसिक सा फॉर्मूला आ गया। अब देखो इसमें दो चीज़ें हमें देखनी होती है, एक होती है हमारे पास करंट सेंसिटिविटी, दूसरी होती है वोल्टेज सेंसिटिविटी। यहाँ पर मैं देखो लिखूंगा current sensitivity, current sensitivity. Current sensitivity मतलब थोड़े से करंट से मेरे पास कितना एंगल थीटा आता है ना, तो इस चीज़ को हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। थीटा डिवाइडेड बाय आई अगर मैं कर दूँ, है ना, तो थीटा डिवाइडेड बाय आई वो हो जाएगी मेरी करंट सेंसिटिविटी। तो यहाँ पर देखो थीटा डिवाइडेड बाय आई आप करोगे तो उसकी वैल्यू आ जाती है N A B divided by K. तो ये आ गया हमारे पास करंट सेंसिटिविटी। सिमिलरली हमारे पास दूसरी चीज़ होती है, वो होती है वोल्टेज सेंसिटिविटी। उसमें हमें पता करना होगा थीटा डिवाइडेड बाय वी। अगर इसके अक्रॉस, इसकी जो भी कॉइल है उसके अक्रॉस मैं दो वोल्ट लगाऊं, पाँच वोल्ट लगाऊं, उसके हिसाब से थीटा कितना चेंज होता है, तो थीटा पर वोल्ट यहाँ पर मैं देखना चाहता हूँ। तो उसकी वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हो, हमारे पास देखो फॉर्मूला तो यही है, अब यहाँ पे मैं आई को क्या लिख देता हूँ, I is equal to V is equal to I R होता है मेरे पास, तो आई की वैल्यू आप लिख दो वी डिवाइडेड बाई आर, तो जाएगा वी डिवाइडेड बाई आर, यानी आर ऊपर चला जाएगा, है ना। तो यहाँ से फिर आर इस तरफ चल जाता है, हमारे पास सिर्फ थीटा बाई वी बचता है, उसकी वैल्यू आ जाती है N A B upon K into one by R. ये क्या चीज़ है, ये हो जाता है रेजिस्टेंस। कौन सा रेजिस्टेंस, ऑफ कॉइल। ठीक, ये हम क्यों लिख पाए, क्योंकि V is equal to I R होता है, ऐसा भी चलो मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब यहाँ पे हम क्या चीज़ देखते हैं, ये जो थीटा बाई आई है वो ये हमारे पास दोनों में सेम आ रहा है ना, तो मैं लिख सकता हूँ वोल्टेज सेंसिटिविटी, अगर मुझे करंट सेंसिटिविटी पता है तो वोल्टेज सेंसिटिविटी और रेजिस्टेंस के हिसाब से मैं उनमें कुछ रिलेशन यहाँ पर निकाल सकता हूँ। इसी पे बेस सवाल पूछे जाते हैं। करंट सेंसिटिविटी का फॉर्मूला सिंपल है, वोल्टेज सेंसिटिविटी में वन बाय आर का फैक्टर इस तरीके से आ जाता है। तो आपसे इस तरीके से सवाल भी पूछे जा सकते हैं, भाई हमारे पास उसकी वोल्टेज सेंसिटिविटी बढ़ानी है तो क्या तरीके है मेरे पास। उस केस में मैं बी की वैल्यू भी चेंज कर सकता हूँ क्योंकि वो परमानेंट मैग्नेट जो लगाई है उसके हिसाब से भी हो सकता है। या फिर मैं अगर नंबर ऑफ टर्न्स चेंज करूँगा तो देखो क्या होता है, रेजिस्टिविटी के कारण हम जानते हैं कि resistance length of coil, coil के अंदर जो वायर है उस पर डिपेंड करता है। अगर मैं नंबर ऑफ टर्न्स कम करता हूँ तो रेजिस्टेंस भी कम होता है। इस तरीके के रिलेशन आप यहाँ पर निकाल सकते हो। तो वहाँ पर आप देखोगे नंबर ऑफ टर्न्स का फ़र्क नहीं पड़ता, अगर आप नंबर ऑफ टर्न्स कम कर दोगे तो रेजिस्टेंस भी कम हो जाएगा, तो वोल्टेज सेंसिटिविटी में फ़र्क नहीं पड़ेगा, करंट सेंसिटिविटी में फ़र्क पड़ जाएगा। तो इस तरीके के सवाल भी पूछे जा सकते हैं, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। Current sensitivity of a moving coil galvanometer is 5 division per milliampere and voltage sensitivity is 20 division per volt. The resistance of galvanometer is. तो ये हम पता कर सकते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला बेस्ड सवाल है जो अभी हमने कॉन्सेप्ट देखा। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, गलती मत करना। इसका करेक्ट आंसर है डी। कैसे आया? देखो हमारे पास जो करंट सेंसिटिविटी है उसको मैं I S अगर लिख दूँ तो उसकी वैल्यू होती है N A B divided by K, उसकी वैल्यू हमें क्या दी हुई है 5, और हमारे पास वोल्टेज सेंसिटिविटी जो होती है वो होती है N A B upon K multiplied by one upon R, उसकी वैल्यू हमें क्या दी हुई है 20। तो इन दोनों को अगर मैं डिवाइड कर दूँ, है ना, this is 1 this is 2, अगर मैं कर दूँ 1 डिवाइडेड बाई 2 तो लेफ्ट हैंड साइड में मेरे पास आ जाता है आर और राइट हैंड साइड में आता है 5 डिवाइडेड बाई 20 या फिर 1 बाई 4 या फिर इसको आप लिख सकते हो 0.25, और वो मेरा गलत आंसर हो जाता है। क्यों गलत हो गया, देखो यहाँ पे ध्यान से देखना चीज़ों को। वोल्टेज सेंसिटिविटी है 20 डिवीजन पर वोल्ट, लेकिन करंट सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी दी हुई है 5 डिवीजन पर मिली एम्पियर, तो यहाँ पे यूनिट्स अलग हैं, तो दोनों ऊपर ऊपर नीचे आप थाउजेंड थाउजेंड से मल्टीप्लाई करो तो ये एक्चुअली आ जाता है हमारे पास 5000 डिविजन्स पर एम्पियर, है ना। अब ये 5000 डिवीजन पर एम्पियर हो गया, अब ये डिवीजन पर वोल्ट हो गया। अब दोनों की यूनिट सेम है, तो इसलिए यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पे हमारे पास जो आंसर आएगा एक्चुअली वो आ जाएगा 5000 डिवाइडेड बाय 20 और उसकी जो वैल्यू आती है वो आती है 250 ओम्स, इसीलिए डी बन जाता है हमारा करेक्ट आंसर। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्चुअल सिली मिस्टेक्स वाला सवाल था। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा हिस्सा एक छोटे से प्यारे से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने 40 दिन में पूरा का पूरा फिजिक्स का सिलेबस कंप्लीट कर लिया है फॉर JEE. तो लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन, उसको ज़रूर देखो। सारे के सारे नोट्स कलरफुल हैं, आप देखो नोट्स सारे के सारे चेकआउट कर सकते हो, डाउनलोड करके प्रिंट भी करा सकते हो, आपको पता चल जाएगा। सारे कॉन्सेप्ट्स हमने कवर किए हैं, बहुत सारे PYQs भी किए हैं। और अगर आप कोर्स देखना चाहते हो पूरा तो link is in the description, उसको ज़रूर देखना। साथ में मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब करो, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ कहीं पे आपको लिंक दिख जाएगा, सब्सक्राइब करना और हम मिलेंगे अगले वीडियो में।